तो देखिए कल के वीडियो का अपने प्रश्न है, हमीर महाकाव्य के लेखक कौन है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए हमीर महाकाव्य के लेखक अपने कौन है? नयन चंद सूरी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। हमीर महाकाव्य के लेखक अपने कौन है? नयन चंद सूरी, ऑप्शन डी है करेक्ट आंसर। और देखिए बाकी ऑप्शन की अगर बात करें, जयानक, जयानक इनका ग्रंथ कौन सा है अपने? पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज विजय ये ग्रंथ किसने लिखा है अपने? तो देखिए पृथ्वीराज विजय अगर आ जाए तो जयानक ने लिखा है। अमरसार आ जाए, अमरसार ग्रंथ, तो देखिए अमरसार ग्रंथ अपने किसने लिखा है? ये पंडित जीवाधर ने लिखा है ये, तो ये भी आप ध्यान रखें। और हमीर महाकवि ये अपने किसका ग्रंथ है? अपने नयन चंद सूरी का, तो ऑप्शन डी है एकदम करेक्ट आंसर। तो देखिए हम Rajasthan Gk के डेली पांच प्रश्न सुबह ग्यारह बजे देखते हैं। इस सीरीज का ये हमारा दो सौ नौवां वीडियो है, तो काफ़ी सारे वीडियो हमने और काफ़ी सारे प्रश्न हमने देख लिए हैं, तो पिछले वीडियो भी आप देख सकते हैं। पहले प्रश्न की अगर बात करें, पहला प्रश्न क्या कह रहा है अपने? वन तुलसी नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए वन तुलसी किसका उपनाम है? तो देखिए काफ़ी बार हमने इसकी चर्चा भी की है। खेजड़ी का उपनाम क्या है अपने? वन तुलसी। खेजड़ी अपने राजस्थान का राज्य वृक्ष है, इसको वन तुलसी के नाम से भी जाना जाता है। अपने रेगिस्तान का गौरव आ जाए, रेगिस्तान का गौरव आ जाए, या फिर रेगिस्तान का कल्प वृक्ष आ जाए, रेगिस्तान का कल्प वृक्ष, या फिर आ जाए अपने वन तुलसी, ये किसे कहते हैं अपने? खेजड़ी को कहते हैं। और काफ़ी बार इसका वैज्ञानिक नाम भी पूछा जाता है। वैज्ञानिक नाम भी अगर पूछा जाए खेजड़ी का तो ये क्या है अपने? ये आप ध्यान रखें प्रोसेपिस सिनेरेरिया, प्रोसेपिस सिनेरेरिया ये इसका वैज्ञानिक नाम है खेजड़ी का, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। वन तुलसी अपने कहते हैं खेजड़ी को। अगला प्रश्न है, मामा भांजा की छतरी किस जिले में स्थित है? तो देखिए मामा भांजा की छतरी अपने किस जिले में है? देखिए अपने मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित है। मेहरानगढ़ दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग अपने कहाँ है? जोधपुर में। तो आप ध्यान रखें मामा भांजा की छतरी अपने मेहरानगढ़ दुर्ग जोधपुर में स्थित है। ये कौन थे अपने मामा कौन थे? धन्ना। और ये भांजा कौन है? बिया या फिर बीवा चौहान। ये अपने, ये दोनों थे अपने कौन? ये अपने जो पाली के जागीरदार थे मुकुंद सिंह, उनके सेनानायक थे। और मामा भांजा की छतरी किसने बनाई थी अपने? अजीत सिंह के द्वारा। अजीत सिंह के द्वारा मामा भांजा की छतरी का निर्माण कराया जाता है अपने मेहरानगढ़ दुर्ग, दुर्ग जोधपुर में। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए कीरत सिंह सोढ़ा की छतरी भी यहीं स्थित है। कीरत सिंह छोड़ा सोढ़ा की छतरी अगर पूछ ले तो ये कहाँ स्थित है? कीरत सिंह सोढ़ा की छतरी ये भी अपने जोधपुर में स्थित है। और मामा भांजा की छतरी ये भी अपने जोधपुर मेहरानगढ़ दुर्ग में स्थित है।
अगला प्रश्न है अपने मीठड़ी का किला किस किले का उपनाम है? तो देखिए मीठड़ी का किला किसे कहते हैं अपने? मीठड़ी का किला अपने कहते हैं नाहरगढ़ किले को। नाहरगढ़ किले का उपनाम अपने क्या है? मीठड़ी का किला। और देखिए नाहरगढ़ किले में आपने पढ़ा होगा नौ एक जैसे महल, नौ एक जैसे महल का निर्माण अपने मुकुंद सिंह ने कराया था अपने नौ पासवानों के लिए। किस किले में कराया था, किस दुर्ग में कराया था? नाहरगढ़ में कराया था। और ये अपने कहाँ है? जयपुर जिले में है अपने नाहरगढ़ किला। इसको अपने मीठड़ी का किला के नाम से भी जाना जाता है। और देखिए इसका अगर निर्माण भी पूछा जाए तो आप ध्यान रखें इसका निर्माण किसने कराया था अपने नाहरगढ़ किले का? तो इसका निर्माण कराने वाले कौन थे? अपने सवाई जय सिंह। सवाई जय सिंह ने अपने मराठाओं से बचने के लिए, मराठाओं से सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक तरह से इस किले का निर्माण कराया था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है पन्ना दाय किसकी पुत्री थी? तो देखिए पन्ना दाय किसकी पुत्री थी अपने? ये अपने हरचंद हांकला की पुत्री थी, हरचंद हांकला की पुत्री थी। और इनकी जाति भी पूछी जाती है कभी कभी एग्जाम में, गुज्जर जाति की ये वीर महिला थी। इन्होंने अपने पुत्र का बलिदान देकर जो अपने उदय सिंह जी थे, उदय सिंह महाराणा प्रताप के पिता, इनकी जान बचाई थी और स्वयं के पुत्र चंदन की, चंदन का बलिदान दे दिया था। तो आप ध्यान रखें ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। हरचंद हांकला की पुत्री थी अपने पन्ना दाय, ऑप्शन फर्स्ट है सही आंसर। अगला प्रश्न है मावठा झील कहाँ स्थित है? तो देखिए मावठा झील कहाँ स्थित है अपने? उदयपुर, गंगानगर, जयपुर या सीकर। क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए मावठा झील अपने जयपुर में स्थित है, ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। और जयपुर में भी कहाँ अपने? ये आमेर दुर्ग के नीचे स्थित है, आमेर दुर्ग के नीचे स्थित है अपने मावठा झील। तो ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। तो देखिए ये थे अपने पांच महत्वपूर्ण प्रश्न और एक प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताना। सिंपल सा प्रश्न है, हमने कई बार इसकी बात की है पहले। तो देखिए राजस्थान का अणुशक्ति गृह किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है? तो देखिए राजस्थान का अणुशक्ति गृह आप सभी को पता होना चाहिए कहाँ है अपने रा, रावत भाटा चित्तौड़गढ़ में। तो इसकी स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? फ्रांस, कनाडा, अमेरिका या जापान? क्या हो जाएगा इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। और रेगुलर आप ग्यारह बजे सुबह वीडियो आता है, इसको आप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कीजिए।